अब इसको याद कैसे करेंगे, बहुत सिंपल है। वैसे तो समझ गए हो अगर तो वैसे याद हो जाएगा, फिर भी अगर सिर्फ शब्द से याद करना है eugenics और euthenics को, ये कौन सा मैनिपुलेशन होता है, तो देखो eugenics में ही G E N, G E N यानी कि जेनेटिक मैनिपुलेशन, समझ गए। इसमें जी ई एन तीनों एक साथ आ रहे हैं या इनफैक्ट जी आ रहा है, जी याद रखना, तो G for genetic manipulation, genetic में जी आता है, ठीक है। ऐसे ही euthenics की बात करें अगर अपन, तो euthenics में टी एच ई में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या आ रही है, टी जो आ रहा है ना, एनवायरमेंट का टी आ रहा है इसमें, तो एनवायरमेंटल मैनिपुलेशन करते हैं इसमें, समझ गए। तो ऐसे याद कर सकते हो कि जेनिक eugenics जी आ रहा है इसमें, तो जी किसमें मिलता है, जी फॉर जेनेटिक मैनिपुलेशन, या in fact G E N for G E N genetic manipulation. और थेनिक्स में टी जो आ रहा है ना, एनवायरमेंट का टी है, इसीलिए एनवायरमेंटल मैनिपुलेशन, समझ गए। तो ऐसे याद कर सकते हो।